Hello and good evening to all of you. मैं anish singh आपका मेरे यूट्यूब चैनल pcs Taiyari में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, english vocabulary सीरीज़ की आज मैं एक और वीडियो लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं। इसे शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिए, share भी कीजिए और ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल का जो नोटिफिकेशन बटन है उसे भी ऑन कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला वर्ड है abatement. It is a noun. Spelling है A B A T E M E N T, abatement. मतलब क्या? मतलब ये होता है लेसनिंग ऑफ समथिंग, किसी भी चीज़ को कम कर देना। ठीक है, सरल शब्दों में कहें तो न्यूनीकरण या कमी। इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? A noise abatement notice is served on the club. ठीक है, किसी भी चीज़ को कम कर दो अगर आप, तो उसे हम अबेटमेंट कहते हैं। नॉइस कम कर दिया, किसी का दुख कम कर दिया, किसी का गुस्सा कम कर दिया, तो वो सब अबेटमेंट होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है abattis. It is a noun. इसका मीनिंग क्या होता है? A defence made of felled trees placed lengthwise over each other with the bough pointing outward. Simple शब्दों में कटे या गिरे हुए पेड़ों से मोर्चाबंदी। ठीक है, इसमें होता क्या है, एक डिफेंस बनाया जाता है, पेड़ के तनों काट के लंबा लंबा रख के एक डिफेंस तैयार किया जाता है, टेम्परेरी डिफेंस। ठीक है, उसको ही हम कहते हैं अबैटिस। सेंटेंस में इसे कैसे यूज करेंगे? Many more exhausted their last breath just as they reached the abatis. ठीक है, abatis, A B A T I S. Okay, आगे चलते हैं। बैक्टीरिसाइड। ठीक है, it is a noun. Spelling क्या है? B A C T E R I C I D E. दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, अगर किसी में साइड लिखा हो तो मतलब it is related to something killing, किसी चीज़ को मार रहा है। ठीक है, फ्रेट्रिसाइड, रेजिसाइड, ठीक है, ये सब का सब जो होता है ना, पेरिसाइड हो गया, यानी कि ये किसी चीज़ को मारने के लिए, जैसे हम लोग बोलते हैं रेजिसाइड, मतलब जब किंग को मार देते तो हम उसे कहते हैं रेजिसाइड। ठीक है, अगर साइड लिखा है तो मतलब किसी चीज़ को मारने का वर्ड है ये। ठीक है, अगर आपको वर्ड समझ में नहीं आ रहा है तो अगर उस वर्ड के एंड में अगर साइड लिखा हुआ है सी I D E, तो मतलब वो वर्ड किसी मारने से रिलेटेड है। ठीक है, अब इसमें क्या मार रहा है? इसमें मार रहा है बैक्टीरिया और substance which kills bacteria. Okay, Hindi में हम इसे डिफाइन करेंगे जीवाणुनाशक। इसका हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? Ozone is a broad spectrum and high performance bactericide. ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है baggage. It is a noun. ठीक है, बैगेज की स्पेलिंग है B A G G A G E, baggage. Baggage का मतलब क्या होता है? Suitcases and bags containing personal belongings packed for travelling. Simple शब्दों में लगेज। ठीक है, जब हम लोग ट्रैवलिंग करते हैं तो हम जो सामान हम गठिया के ले जाते हैं अपने थैले में या बस्ते में, हम उसे ही बैगेज कहते हैं। हिंदी में कहें तो यात्री का यात्री का सामान या सिंपल शब्दों में सामान। ठीक है, इसका सेंटेंस में हम कैसे यूज़ करेंगे? He identified his baggage among hundreds of other. ठीक है, वो अपना सामान उन सौ सामानों में पहचान गया। ठीक है, that is called baggage. आगे चलते हैं। Fable, F A B L E, it is a noun, fable. ठीक है, फेबल क्या होता है? A short story typically with animals as characters conveying a moral. ठीक है, वो होता है ना जैसे हम कहानी सुनते थे, आ, वो आ, कौन सा है वो कछुआ और खरगोश की कहानी, जिसमें हमें एक एंड में हम एक ये मोराल देते हैं, एक हम एक ये एक उसका निचोड़ देते हैं कि हमें ये करना चाहिए, हमें ये नहीं करना चाहिए, हमें ऐसे रहना चाहिए। तो वो सब जो होता है ना, जिस स्टोरी में लिखा रहता है उसे ही फेबल कहते हैं। ठीक है, हिंदी में कहें तो कल्पित कहानी। ठीक है, इसका हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? My favourite is the fable of the race between the tortoise and the hare. जैसे मैंने आपको बताया अभी कछुए और खरगोश की दौड़ में, वही एक फेबल मैंने आपको सेंटेंस में भी लिख के दिया है। ऐसे कोई भी छोटी कहानी हो सकती है जिसके एंड में कोई सीख लिखी हो, कोई सीख बताई हो, ठीक है, उसे हम फेबल कहते हैं। तो I hope आपको मज़ा आ रहा होगा। अगर आप ऐसे ही ये डेली आप आके सुनेंगे तो मैं गारंटी देता हूँ आपको खुद अपने ही english के vocabulary में फ़र्क दिखेगा। और मैंने काफ़ी नोटिस किया है कि काफ़ी बच्चे ऐसा होते हैं कि एक ही बार में कहते हैं कि 500 वर्ड पढ़ लेंगे, हज़ार वर्ड पढ़ लेंगे, लेकिन आप ऐसा बिल्कुल मत करिए। देखिए, लैंग्वेज जो होती है ना, वो एक ग्रेजुअल लर्निंग होता है। आप एक दिन में लैंग्वेज नहीं सीख सकते हैं। अगर आप एक दिन में लैंग्वेज नहीं सीख सकते तो एक दिन में आप vocabulary भी नहीं सीख सकते। मेरा ये मैं ये कहूँगा कि आप जो है डेली आइए, दस मिनट सुनिए और गारंटी आपको फ़ायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है फसाड। स्पेलिंग है F A C A D E. ये क्या है? ये नाउन है, ठीक है, फसाड। अब देखिए दो-, दोस्तों, इसका दो मतलब होता है, मैंने दोनों मतलब इंक्लूड किया है। पहला मतलब देख लेते हैं, the principal front of a building that faces on to a street और ओपन स्पेस, इमारत का मुहार। जो बिल्डिंग होता है उसका जो फ्रंट हिस्सा होता है उसे हम फसाड कहते हैं, ठीक है। और फसाड का एक और मतलब होता है अ डिसेप्टिव आउटवर्ड अपीयरेंस, यानी कि मुखौटा, एक नकली जो शक्ल दिखाते हैं, एक नकली जो पहचान होती है उसे ही हम फसाड कहते हैं, ठीक है। अब इन दोनों जो मीनिंग है, इन दोनों मीनिंग को मैं आपको सेंटेंस के थ्रू समझाऊंगा। पहला है जो बिल्डिंग का जो फ्रंट पार्ट होता है उस फसाड को मैं सेंटेंस में लिखता हूँ, the facade of the building was a little weathered, ठीक है। ये हो गया पहला फसाड। दूसरा फसाड है she manage to maintain a facade of bravery, ठीक है। दो फसाड के, फसाड के दो मतलब होते हैं, दोनों याद रखिएगा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है गैगल, ठीक है, it is a noun. Spelling है G A G G L E, gaggle, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, मैंने इसमें दो मतलब लिखा है, मैं आपको बताऊंगा मैंने ऐसा क्यों लिखा है। गैगल का एक जो ओरिजिनल मतलब है वो है फ्लॉक ऑफ गीस, बत्तखों का झुंड जो होता है उसे हम गैगल कहते हैं, ठीक है। वो जो, लेकिन जो गैगल वर्ड है ना, आज के ज़माने में बत्तखों का जो झुंड है उसको ना बताते हुए आ, ये एक ग्रुप को बताता है, एक कोई एक जो भीड़ होगा ना, छोटी सी भीड़, उसको बताता है गैगल, ठीक है। english में हम कहेंगे तो a disorderly group of people, ठीक है। एक लोग, जो लोग आपस में खड़े हैं मिलके एक छोटा सा गुट बना के, उसे ही हम गैगल कहते हैं। तो हम सेंटेंस में उसे कैसे यूज़ करेंगे? There was the usual gaggle of journalist waiting for the princess when she got out of her car, ठीक है। गैगल माना कि इसका मतलब होता है अ फ्लॉक ऑफ गीस, लेकिन आज के ज़माने में इसका मतलब होता है a disorderly group of people, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है gallant, G A L L A N T, gallant. ये एक एडजेक्टिव है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? ये एक पर्सन या उसके बिहेवियर को बताता है। कौन सा बिहेवियर बताता है? A brave, a heroic behaviour, ठीक है, यानी कि वीर, वीर पुरुष, वीर सैनिक, ठीक है, वीर योद्धा, वो सब गैलेंट, उसका मतलब गैलेंट होता है, ठीक है। इसको हम सेंटेंस में कैसे लिखेंगे? The gallant soldiers lost their life so that peace might reign again, ठीक है।
आगे चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है हैकर। आपने काफ़ी सुना भी होगा, आज IT का ज़माना है तो ये वर्ड काफ़ी कॉमन है। हैकर, हैकर का स्पेलिंग पढ़ लेते हैं एक बार, H A C K E R, ठीक है। इसका मतलब क्या है? A person who uses computer to gain unauthorised access to data, ठीक है। ऐसा व्यक्ति, ऐसा आदमी जो कंप्यूटर का इस्तेमाल करके किसी के दूसरे, किसी दूसरे कंप्यूटर में अनाधिकृत मतलब अनऑथराइज्ड अगर एंट्री ले लेता है और वहाँ से उसका सूचना या डेटा चुरा लेता है तो उस व्यक्ति को हम हैकर कहते हैं, ठीक है। इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? This site was attacked by a hacker last week, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट वर्ड है हैकनीड, ठीक है। स्पेलिंग है H A C K N E Y E D, hackneyed, ठीक है। इसका ये क्या है? ये एडजेक्टिव है। इसका मतलब क्या है? ये एक आइडिया या फ्रेज होता है, एक आइडिया होता है, ठीक है, कॉमन आइडिया होता है जो बार बार यूज़ हुआ है, मतलब कई बार यूज़ हो चुका है, ठीक है, बिल्कुल भी ओरिजिनल नहीं है। वही घिसा पीटा आइडिया, हमने बोलते हैं ना, अरे क्या है घिसा पीटा आइडिया लेके आ रहे हो, तो वही होता है हैकनीड, ठीक है, जो साधारण नॉर्मल आइडिया है। इसका हम एक बार मीनिंग देख लेते हैं। ऑफ अ फ्रेज और idea having been overused, unoriginal and trite, ठीक है। अरे वही घिसा पीटा आइडिया तुम लेकर आ गए, ठीक है, तो वो क्या बोल रहा है? हैकनीड, भाई ये वही आइडिया तुम लेकर आए हो। सेंटेंस में कैसे यूज़ करेंगे? The plot of the film is just a hackneyed boy meets girl scenario, मतलब वही घिसा पिटा है, लड़का लड़की से मिलता है हर मूवी में, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो दस वर्ड है, आज का वो सेशन ख़त्म होता है। इसी तरीके से मैं डेली आपके लिए नए नए words लेके आता रहूँगा। आप मेरे चैनल पे बने रहिए, आप रेगुलरली आते रहिए और मैं गारंटी देता हूँ कि आपको खुद फील होगा कि आपके english vocabulary में काफ़ी चेंजेस आया है। तब तक के लिए bye bye and take care.